आप जब को किशोर कुमार का सप्रेम नमस्का हमेशा खुश रहने वाले किशोर कुमार रोमेंटिक, कामेडी और संजीदा गीतों को भी इतने अच्छे तरीके से सुरों में ढालते थे कि आज भीवे सभी गीत हमारे जिहन में ताज़ा है किशोर्दा एक सिंगर के अलावा एक्टर, डारेक्टर और कमपोजर भी थे उनके प्रोडक्शन में बनी फिल्म चलती का नाम गाड़ी मिकिशोर्दा ने अपने आवाज और अपने भाईयों अशोक कुमार, अनुप कुमार और पद्नी मदुभाला के साथ अपनी आदाकारी का चलवा भी बखूबी भीरा फिल्म पडोसन में उनकी आवाज और अभी ने तो उस जमाने में फिल्म जगत में एक अलग पहचान बनाई आवाज के दुनिया के बादशा किशोर्दा कुमार, एस्दी बर्मन के संगीत के साथ सबसे पहले फिल्म अभी नेता देवानंद की आवाज बने इसके बाद सत्तर के शुरुवाती दौर में अपनी दमदार और जानी मानी यॉडलिंग के साथ उस जमाने के सुपरशार राजेश खन्ना की आवाज के रूप में उनकी पहचान बनी कोरा का अवज था ये मन मेरा मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू? आई रुतमत तानी कब आएगी तू? बिती दाये जिंदगानी कब आएगी तू? चलिया तू चलिया मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू? इसी दशक में उनकी आवाज और आड़ी बर्मन के संगीश से सजी आमिताब बच्चा अभी नी कई फिल्मे सूपर डूबर फिट रही तू? शराबी के लिए तो उनके सुरों ने कई गीत बनाए जो आज भी फिल्मी इतिहास में मील का पस्थर हैं लेकिन बहुत कम लोग ये जानते हैं कि गिने चुने दोस्त रखने वाले किशोर गमार स्मोकिंग और ड्रिंकिंग से ह असी के तशक में कई फिल्मिक अलाकारों की फिल्मे तो किशोर दा की आवाज का सहरा लेकर ही हिट हुई बूल गया सब कुछ भूल गया सब कुछ याद नहीं अब कुछ पार इसी दशक में हिंदी सिनेमा पर चाने वाले कलाकार मिथुन चकरवर्ती ने भी कई फिल्मों में उनकी आवाज उधार ली और फिट हुई शीशे की उम्र प्याल की आखर बिसाथ क्या तू का जो दिल किसी का तो है रत की बात क्या शीशे की उम्र प्याल की आखर बिसाथ क्या कहा जाता है कि फिल्मों में डिस्को गानों में सिर्फ किशोर दा की आवाज ही चपती थी यही वो जमाना था जब किशोर कुमार के बेटे अमित कुमार ने भी फिल्मों में गाना शुरू किया और अपने पिता की तरहे शोहरत बटोरी अपने फिल्मी सफर में किशोर दा ने दोसों से ज्यादा फिल्मों की लिए की ज़गाई अपका ये घर बेहना कुछ्छे दिनका भिकाना है 50 से भी ज्यादा फिल्मों में अपने बेमिसाल अभिने की छाप छोड़ी और 8 फिल्मों का निर्देशन किया जह मौका मिला फिसल फिसल गया चांद राथ तुम हो साथ क्या करियर अब तो दिल मचल मचल गया लेकिन 13 अक्तुबर 1885 कि इस शाम को आवाज की दुनिया के करोड़ों परशंसक कभी नहीं पूल पाएंगे जिसने सुरों के इस बाजीगर को हमेशा के लिए हमसे छील दिया मैं बहुत दूर चला तेरी दुनिया से